पुछ वर्षों में काम करते करके ये सूत्रों को किताब में भी लिख डाला है। अश्टांग हिर दे हम भाग एक भाग दो भाग तीन मूल लेखक भाग वट्ट जी हैं मैंने सिर्फ सलेक्शन किया और सलेक्शन के साथ आज के हिसाब से उसको थोड़ा मिशलेशित किया है जैसे मैं एक उधारन दू तो आपको मेरी बात समझ मैं एक सूत्रुनों ने लिख अगर नहीं मिला किसको भोजन को वो भोजन कभी नहीं करना क्यों ये भोजन नहीं विश है कहना क्या चाहते हूं और आज के हिसाब से विशलेशन करें सन 2007 के हिसाब से विशलेशन करें अब तक मैंने जो बोला वो बागवट्ट जी का हिस्सा था अब जो वो बोल रहा हू तकनीक है जिसमें भोजन बनाते समय ना तो सूरी का प्रकाश जा सकता है ना पवन का इस परश उसको मिलेगा फिर मैंने वैज्ञानिकों से बात की कि यह प्रेशर कुकर का भोजन बिश है ऐसा बागबटी जी कहते हैं आपका क्या कहना है तो हमारे देश में CDRI नाम की एक ब जदन काट देंगे हम तुम चाहो तो बोलो मैंने का आपकी रिसर्च क्या कहती है वो यह कहते हैं कि यह जो प्रेशर कुकर है ज्यादा से ज्यादा या 99% अल्यूमीनियम के बने हुए है और वो यह कहते हैं कि भोजन रखने और बनाने का सबसे खराब मैटल अगर कोई है तो अल्यूमीनियम ही है अठारे साल का रिसर्च यह कहता है कि अगर इस अल्यूमीनियम के प्रेशर कुकर का खाना बार बार आप खाते जाओ तो गारेंटी है कि आपको डाइविटी अस्थमा टीबी अर्थराइटिस ब्रॉंकाइटिस भी होने की पूरी संभावना है और सबसे जादा टीबी होने की संभावना है तो उन्होंने का 48 बीमारियों को हम डिटेक्ट कर चुके हैं जो प्रेशर कुकर के खाने से ही होती है और उन्होंने का सबका जीवन कम होता है और जीवन की शक्ती कम होती है प्रतिकारक शक्ती कम होती है और रोग बहुत जल्दी उनको आते हैं मैंने ये तै कि पता करो कि ये अल्यूमिनियम कब से आया तो पता चला सौ सवा सो साल पहले आया कि अंग्रेजों की सरकार का जो पहला नोटिफिकेशन आया अल्यूमिनियम के बरतन बनाने का वो जेल के कैदियों के लिए ही आया और उनका ये तै हुआ था कि जेल के कैदियों को अल्यूमिनियम के बरतनों में ही भोजन दिया जाए क्योंकि ये सब भारत के करांतिकारी हैं और अंग्रेजों को इन्हें मारना है उस जमाने में आप जानते हैं जेल में कोई भी होता था तो वो क्रांटिकारी होता भगत सिंग हो या उदम सिंग चंदरशेकर हो या आश्वा कुला राजिदनात लाहडी हो या ठाकुर रोशन सिंग ये सब तो क्रांतिक कारी थे जो जेलों में जाया करते थे अंग्रेजों के जमन इनको जान बूच कर अलूमिनियम के बरतन में ही ठाना देना है ताकि ये ज जेलों में आज भी ये नियम चल रहा है कि भोजन अलूमिनियम के बरतनों में ही दिया जाएगा और अब मुश्किल ये हो गई है कि वो जेलों से हमारे घर में आ गया और हमारे घरों से जादा गरीबों के घर में आ गया जादा गरीब लोगों के भोजन तो सारे अलूमिन का भोजन नहीं करना क्योंकि यह जहर है एक और चीज़ अपने घर में रेफृजरेटर और एक तीसरी चीज़ है अपने घर में माइक्रोवेव ववन इसमें भी सूरी का प्रकाश नहीं जा सकता पवन का इसफर्श नहीं हो सकता मतलब सीधा सा ये है कि आधुनिक तक्निकी से बनी हुई चीजें जो हमारे घरों में आई हैं पिछले पंद्र बीस वर्षों में बागवट्टी जी के अनुसार इन में रखा हुआ पकाया हुआ भोजन विश है तो ना करें आप कहेंगे जी हम तो करेंगे हम तो छोड़ नहीं सकते प्रशर को करको हम तो छोड़ नहीं सकते रेफ्रिजरेटर को हम तो छोड़ नहीं सकते माइक्रोव वोबन को क्योंकि इसमें भोजन से समय बचता है तो मैं उनसे पूछता हूँ ठीक है समय बचता है तो बचे हुए या एक घंटा समय बचाया भोजन पकाने में ये आपका घंटों घंटों हॉस्पिटल में खराब कराएगा तब नेट रिजल्ट क्या वही शूनिक का शूनिक प्रेशर फुकर एक ऐसी टेक्नोलजी है जो खाने को जल्दी पकाती है ये है सीधा सा मतलब अब खाने को जल्दी पकाने के लिए ये प्रेशर फुकर क्या करता है जो भोजन आपने उसमें अंदर रखा है पकने के लिए उस पर और जो पानी डाला है आपने भोजन पकाने के लिए उस पर अत्रिक्त दबाव डालता है ये है प्रेशर प्रेशर मने दबाओ और ये अत्रिक्त दबाओ कहां से आता है प्रेशर कुकर में आपने डाल गाली उपर से पानी डाला थोड़ा हल्दी मसाले डाल कर बंद करके रख दिया अब उसमें वो सीटी लगा दी वो सीटी लगाई यही सबसे खतरनाक चीज है पूरे प्रेशर को करकर सीटी लगाते ही क्या करता है नीजे से गर्म और उपर से भाप का दबाओ किस पर दाल पर चावल पर सबजी पर ये दबाओ डाल के होता क्या है एक दाल को तोड़कर दो गरम होता है तो उबल जाती है पकती नहीं है उबलती है पकना और उबलने में अंतर है उबल गई है और उसका softness बढ़ गई है तो आपने खा लिया तो आपने कहा पकी हुई दाल खाली माफ करिए दाल पकी हुई नहीं है पकी हुई दाल का आयुरवेद में एक सिद्धान्त है कि जिस वस्तू को खेत में पकने में जितना जादा समय लगता है भोजन रूप में पकने में भी उसको जादा समय लगता है तो आप जानते हैं अरहर की डाल को खेत में पकने में कम से कम साथ से आठ महीने लगता है क्यों अरहर की डाल में जो कुछ भी है जिसको आप न्यूट्रियंट के रूप में जानते हैं माइक्रो न्यूट्रियंट के रूप में जानते हैं खेत की मिट्टी में कैलशियम है, खेत की मिट्टी में आईरन है, खेत की मिट्टी में सिलिकॉन है, कोबॉल्ट है, जिप्टन है, जोरोन है, ये सब माइक्रो न्यूट्रियंट्स खेत की मिट्टी में है, ये पौधे की जड़ में आते हैं, जड़ से तने में आते हैं, तने के तूट जाने पर बिखर जाने पर तो वो बिखरने और तूटने में उसको देरी लगने वाली है क्योंकि आने में देरी लगी है और प्रकरती का दूसरा नियम है कि जिन चीजों को पकने में बड़ा होने में जादा समय लगा है उनको डिजॉल्व होने में भी जादा समय और दाल जब डिजॉल्व होगी, तब उसके पूटीन साफ को मिलेगे भोजन में, इसलिए आप दाल खा रहें, ताकि आप को पूटीन की कमी पूरी हो, कुछ विटेमिन साफ को चाहिए, कुछ पूटीन साफ को चाहिए, तो आयरुवेद का नियम बिलकुल सीधा है कि डाल जादा देर में पकी है तो घर में भी जादा देर में पके अब मेरे समझ में आया कि हमारे पुराने लोग जो बुजर्ग थे वो कितने बड़े वेग्याने